आगे बढ़ने से पहले मेरा सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जितनी भी सीरीज़ की वीडियोस आ रही हैं आपको मिल जाए, आपको इन्फॉर्मेशन मिले और आप उसे मिस ना करें।
सो हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि North India point of view से क्या आपको साउथ इंडिया के कॉलेजेस में जाना चाहिए कि नहीं चाहिए, मजबूरी में ही सही, या फिर अपने स्टेट से कितनी दूर पे जाना चाहिए अगर आपकी रैंक बीस हज़ार या अट्ठारह हज़ार या सोलह हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार तक हो तो आपकी choice क्या होनी चाहिए। बहुत ही प्रिसाइज वीडियो है, बहुत ही प्रिसाइज लोगों के लिए है। और अगर आप एससी कैटेगरी में हैं तो आपकी स्ट्रेटजी क्या जनरल की स्ट्रेटजी से अलग होनी चाहिए, अगर आप एसटी हैं तो आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। क्यों हम कहते हैं जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस की स्टडी एक लगभग एक जैसी होती है, तो ये पूरा इस वीडियो में बात करने वाला हूं। बट आगे बढ़ने से पहले सबसे रिक्वेस्ट होगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि चैनल तो आपका है, तो अगर आप इसे सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो फिर कैसे आगे बढ़ेगा ये। चलिए मैं बात करता हूं, अगर आपकी पंद्रह हजार के ऊपर रैंकिंग है तो सीधी सी बात है, पहले पंद्रह हजार रैंकिंग तक मैं तो बोल जानता हूं क्योंकि डेटा देखता हूं, तो मैक्सिमम स्टूडेंट अपने स्टेट में लेते हैं। फ्रैंकली बताऊं, जब उनको लगने लगता अपने स्टेट में नहीं मिल रहा है या अपने स्टेट में बड़ा नीचे मिल रहा है, तब वो बाहर जाते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल के लिए मैं उत्तराखंड बताता हूं। उत्तराखंड में जिनकी भी पंद्रह हजार, दस हजार के आसपास रैंक है, वो थोड़ा सा सोचने लगते हैं कि अब मैं बाहर चला जाऊं, अदरवाइज उनको अपना स्टेट ही पसंद है, क्योंकि एक इनर्शिया होती है। फिजिक्स में आप सब लोग जानते होंगे इनर्शिया रहता है, जहां के हमें यार वहीं मिल जाए तो बढ़िया है, काम भी यहीं मिल जाए, कॉलेज भी यहीं मिल जाए। तो एक इनर्शिया की वजह से कई कई बार हम कंप्रोमाइज कर लेते हैं कॉलेजेस का, तो हम बाहर नहीं जाना चाहते हैं। अब पंद्रह हजार से ऊपर अगर आपकी रैंक है तो आपके पास ऑप्शन क्या है? आपके पास जो ऑप्शन होता है वो ये होता है कि आप अपने स्टेट के, अगर आप बड़े स्टेट में हैं जहां पे पांच से ऊपर MedicalCollege हैं, दस से ऊपर MedicalCollege हैं, तो आपके पास choice तो ये पक्का है कि आपको बहुत अच्छा MedicalCollege नहीं मिलने वाला। पंद्रह हजार रैंक पे आपको बहुत अच्छा अपने, अपने स्टेट का टॉप तो नहीं मिलने वाला। कुछ कुछ स्टेट में तो लगभग एकदम बॉटम के तीन चार कॉलेज मिलते हैं। अब आपके पास choice होता है दूसरे स्टेट में जाए। अब यार एक बात बताओ, पंद्रह हजार रैंक लेके दूसरे स्टेट में क्या मिलेगा? वहां भी तो कुछ नहीं मिलेगा, at least general, EWS, OBC में नहीं मिलने वाला। और यही हाल एक लाख के ऊपर एस सी एस टी या एक लाख बीस हजार कर लो, क्योंकि एस सी एस टी में थोड़ा बहुत वो ऑप्शन चूज में करने में मुझे देखा, मैंने देखा गड़बड़ी की थी लोगों ने, तो उसमें थोड़ी स्मार्ट choice फिलिंग से उनको बेनिफिट हुआ। तो अगर आपकी पंद्रह हजार के ऊपर रैंक है तो दूसरे स्टेट में तो आपको अच्छा मिलने वाला नहीं, तो एटलीस्ट पंद्रह हजार से लेके पंद्रह हजार से लेके बीस बाईस पच्चीस हजार तक जितने भी हजार तक आपको अपने स्टेट में मिल रहा है, आप कोशिश करिए कि अपने स्टेट में रह जाइए, क्योंकि दूसरे स्टेट में भी आपको बहुत अच्छा नहीं मिलने वाला।
तो अपने स्टेट में एटलीस्ट आपको लैंग्वेज पता है, आपको खाना ठीक ठाक पता है कैसे खाया जाता है, आपको पता है कि वहाँ पहुँचा कैसे जाता है, और हर शहर और छोटे कस्बों में आपको ये भी पता है कि वहाँ बुआ रहती हैं, वहाँ चाचा के रिश्तेदार रहते हैं, वहाँ चाची का मायका है, वहाँ बुआ आ, क्या एक रिलेटिव हैं, इस तरह से मासी है वहाँ पे, आपका ननिहाल है वहाँ पे, इस तरह से आपको उस उस लोकेशन में एक बेनिफिट मिल जाता है। उसके बाद अगर आपकी मजबूरी हो गई, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैं बताता हूँ, आप उत्तर प्रदेश के हो और उत्तर प्रदेश में आप रहते हो सपोज करो आगरा के आसपास, और आगरा के बगल वाले अगल बगल वाले कॉलेज नहीं मिल रहे हैं और देवरिया मिल रहा है, वो काफ़ी दूर है वो, या आप गाजियाबाद के पास रह रहे हो आपको देवरिया मिल रहा है, आपको सोनभद्र मिल रहा है, आपको उधर सिद्धार्थनगर मिल रहा है, बहराइच मिल रहा है, जो आपके लिए बड़ा डिस्टेंस है। तब आप सोचोगे यार उधर अपने यूपी में जाएं, जबकि यूपी इतना बड़ा होने की वजह से यूपी भी अलग स्टेट लगता है, वहाँ भोजपुरी चलती है, अवधी चलती है, इधर ठेठ हिंदी चलती है WestUP में, और वहाँ पे सेंट्रल यूपी में खड़ी लैंग्वेज चलती है। तो ये यूपी भी एक बड़ा स्टेट होने की वजह से कई बार अपने आप को ऐसा लगता है केवल हम अपने स्टेट में ना रह के हम कहीं अगल बगल जा सकते हैं। तो ऐसे केस में आप एक्सप्लोर कर सकते हो, लेकिन छोटा स्टेट अगर है या एक, एक समान स्टेट है जहाँ पे एक जैसी भाषा लैंग्वेज बोली जाती है, तो पंद्रह हज़ार से बीस बाईस हज़ार तक लोग अपने ही स्टेट में रहना मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर होगा। अब अपने स्टेट में रहने के लिए आपको ऑल इंडिया से भी आ सकते हो, आप अपने स्टेट से भी जा सकते हो। मैं कहता हूं कि आपको दोनों ऑप्शन एक्सप्लोर करना चाहिए हर केस में। केवल और केवल रिस्क ये है कि आपके वहां पे Counselling का खर्चा लगेगा, पाँच हज़ार दस हज़ार वहां पे इनरोलमेंट फीस लगेगी, Counselling फीस, लेकिन फायदा ये होगा कि you will get your seat, desired seat, probably you will get the better seat through both of them. किसी में भी कुछ एक आध कॉलेज भी ऊपर हो गया ना तो फर्क पड़ेगा। अब मान लो एक स्टेट में पंद्रह आपके ड्रीम कॉलेज है और आपको स्टेट से सोलहवां मिला जो ड्रीम में नहीं है, और ऑल इंडिया से एक कॉलेज खिसक के पंद्रहवां मिल गया, तो इससे बढ़िया क्या होगा। कॉलेज की इंपॉर्टेंस कई बार बच्चों को नहीं लगती है, बट मेरे हिसाब से कॉलेज की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। एक बच्चा अगर मौलाना आज़ाद से MBBS करे और एक बच्चा, नाम नहीं लूँगा क्योंकि बुरा मान जाते हैं, किसी बहुत ही जो लो रैंकिंग बीस हज़ार रैंकिंग जाती वहाँ से अगर MBBS करे, तो दोनों बच्चे को आप खड़ा कर दो, वहीं से आपको डिफरेंस दिखने लगेगा। ये बुरा ना माने, मैटर करता है। लेकिन हाँ, ये भी है कि अगर आपको कहीं सीट नहीं मिल रही है तो भाई MBBS सरकारी कॉलेज कम से कम बेयर मिनिमम बच्चा तो करके जाता ना, 600 प्लस के आसपास तो आजकल कहीं एडमिशन ही नहीं हो रहा है, तो मिनिमम भी उतना परसेंट ला के बच्चा, यानी एक ब्राइट बच्चा तो है ही, तो इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन अगर आपको मिलता है अगर आपको ऊपर वाला कॉलेज मिलता है तो नीचे वाले कॉलेज में नहीं जाना चाहिए, ये मेरा कहने का मतलब है। मैं किसी को डिग्रेड नहीं कर रहा हूँ, किसी को अपग्रेड नहीं कर रहा हूँ, बट येस अगर आपको कॉलेज नीचे वाला आ, मिल रहा है मजबूरी में लीजिए, लेकिन अगर आपने अपनी लापरवाही से मिस किया तो ये आपकी गलती होगी। आपको हमेशा चूज करते कोशिश करते रहना चाहिए कि आपको ऊपर वाला कॉलेज मिले। एस सी एस टी के बारे में मैं बताऊंगा, हमेशा याद रखिएगा, फिर बोल रहा हूँ, हर वीडियो में बोलता हूँ कि आप अपना ड्रीम सीक्वेंस भरिए, क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा वो अपने आप मिल जाएगा बेस्ट, किसी को पूछने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आपको हमेशा बेस्ट मिलेगा। सेम पंद्रह सोलह हज़ार बीस हज़ार इक्कीस हज़ार वाले भी लोग बड़े प्रिसाइजली कॉलेज की choice भरें, ऊपर से नीचे आए। प्लीज़ ये मत सोचिए कि यार मेरे रैंक तो सोलह हज़ार है, मुझे आ, कानपुर कैसे मिलेगा, तो कानपुर छोड़ देता हूँ मैं, मैं भर देता हूँ हरियाणा का, मेरे करनाल कैसे मिलेगा, आ, मुझे रोहतक कैसे मिलेगा, लेकिन इसलिए मैं उसको नहीं भरता हूँ, मैं मेवात भर देता हूँ। मध्य प्रदेश वाला बोलेगा गजरा राजा कैसे मिलता है, एमजीएम कैसे मिलेगा, आ, उसके बाद गांधी MedicalCollege कैसे मिलेगा, तो क्यों ना मैं बेतिया भर दूँ, क्यों ना मैं सागर भर दूँ, तो ये गलत बात है। महाराष्ट्र वाला सोचेगा जीएस MedicalCollege नहीं मिलेगा, तो वो नीचे वाला भर देगा, चंद्रपुर भर दे रहा है, नागपुर भर दे रहा है या और नीचे वाले भर दे रहा है। आपको हमेशा ड्रीम सीक्वेंस भरना चाहिए। और Counselling के टाइम में क्या डॉक्यूमेंट लग रहा है, क्या अपडेट का अपडेट लग रहा है, वो सब मैं बताता रहूंगा, उसकी आपको चिंता नहीं करनी है। याद रखिएगा, उसकी आपको बिल्कुल चिंता नहीं करनी। यानी कंक्लूजन क्या हुआ इस वीडियो का, कंक्लूजन ये हुआ पंद्रह हज़ार से बीस बाईस हज़ार तक कोशिश करिए अपने स्टेट में रहने की। अगर आपको दूसरे स्टेट में एकदम बिल्कुल एडजॉइनिंग एरिया में आपको अगर सीट मिल रहा है तो आप ले सकते हो। अब जो मैंने इस वीडियो का हेडिंग दिया था वो ये था कि साउथ इंडिया में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, साउथ इंडिया वालों को क्या North India में आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। देखो भाई, अगर आपकी रैंक इतनी है कि अपने स्टेट में आपको जगह ही नहीं मिल रही है और आप एक ड्रॉप से ज़्यादा ड्रॉप हो चुका है या एक भी हो चुका आप ड्रॉप नहीं करना चाहते हैं, आइडियली मत करो। साउथ में चाहे किसी भी कोने में मिले इंडिया के, आपको सीट लेना चाहिए, क्योंकि MBBS कॉलेज जो सरकारी है उसको एक ग्रांट दिया जाता है, वहाँ पे पेशेंट होते हैं, वहाँ पे हर और बच्चा भी अगर स्टेट से भी आ रहा तो पढ़ा लिखा है। लैंग्वेज प्रॉब्लम इंडिया में इतना भी नहीं है जितना हम सोचते हैं, हर जगह लगभग हिंदी चलती है, एटलीस्ट लोग बोल नहीं पाते, समझ पाते हैं। और अगर आपको थोड़ा सेफ्टी कंसर्न है तो पता कर लीजिए, अगर सेफ्टी कंसर्न है तो पता कर लीजिए area. If you find it suitable for me, for boys at least देश के किसी कोने में चले जाना चाहिए। For girls yes, as a parent थोड़ा एक डर रहता है तो आप वहाँ पता कर लीजिए। लेकिन मैं लड़कियों के लिए बता देता हूँ कि लगभग पचास परसेंट से ज़्यादा हर कॉलेज में, MBBS कॉलेज में लड़कियाँ आपको दिखेंगी, तो वहाँ का भी डर बहुत ज़्यादा नहीं होगा, निश्चिंत रहिएगा। और पढ़े लिखे लोग होते हैं, बच्चे पढ़े लिखे होते हैं, तो यहाँ से एक डर आप मान लीजिए कि नहीं है तो आप कहीं भी जा सकते हैं, बट प्रेफरेंस रखिए अपने स्टेट में। लेकिन अगर मजबूरी हो कहीं भी जाने की तो प्लीज़ वहाँ भी जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो I hope ये मेरा सेशन अच्छा लगा होगा आपको। प्लीज़ फीडबैक दीजिएगा, इस पर आपकी क्या राय है। Thank you very much, bye bye.